आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
कोरोना वायरस की तीनों लहरों में देखा गया है कि लोग अब तक मानसिक तनाव से बाहर नहीं निकल पाए हैं। अधिकतर लोग मानसिक तनाव के चलते उसे कम करने के लिए नशे के आदी हो रहे हैं, जिसमें समाज में काफ़ी परिवर्तन आया है। अगर वक्त रहते नशे की आदत को नहीं सुधारा गया तो कई परिवार नशे की लत से उजड़ सकते हैं।
लगातार हमारे बीच में तीन साल से कोरोना है और कोरोना की वजह से कहीं ना कहीं हर कोई डिप्रेशन की चपेट में है। हर वर्ग उसमें अछूता नहीं है, चाहे बच्चा, जवान या बुज़ुर्ग, हर कैटेगरी के लोग उसमें इन्वॉल्व होते चले जा रहे हैं। उस तनाव को आ, कम करने के लिए लोग गैजेट, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट का प्रयोग कर रहे हैं, मोबाइल, कंप्यूटर। साथ में अभी एक नई जानकारी मिली है लोगों के माध्यम से कि लोग नशे के प्रति ज़्यादा रुचि दिखा रहे हैं, उसको तनाव को कम करने के लिए, अकेलापन को दूर करने के लिए। तो ये बहुत बड़ी समस्या है आने वाले समय में। उसी के साथ हमारे साथ बात करने के लिए मानसिक रोग विभाग के जो है डॉक्टर दिनेश राठौर, जो कि मैंने चिकित्सक जो अस्पताल है, जो मेंटल हॉस्पिटल है, उनमें अधीक्षक भी रह चुके हैं और अभी जो यहाँ पर प्रोफेसर है, साथ में ही एनएमओ के सचिव भी हैं, उनसे बात करेंगे। सर, आखिर ये हो कैसे रहा है, लोग तनाव की तरफ क्यों बढ़ रहे हैं, पहले हम उस पर बात करेंगे।
जीवन में अगर कोई बदलाव आता है तो बदलाव की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए हम अतिरिक्त प्रयास करने होते हैं और उन अतिरिक्त प्रयासों के रूप में हमें तनाव होता है। तनाव जब कभी लंबे समय तक, बेशक मामूली हो लेकिन लंबे समय तक रहता है तो हमारे जीवन पर, हमारे मन मस्तिष्क पर बहुत गहरा असर डालता है। तो इस कोरोना की वजह से लगातार निरंतर रहने वाले हल्के तनाव ने भी हमारे मानस पर विपरीत असर डाला है। और चूँकि समाज में तनाव को एक बीमारी के रूप में स्वीकार नहीं किया जाता, तनाव के उपचार के लिए जागरूकता पर्याप्त नहीं है, तो अक्सर हमारे समाज में लोग इस तनाव से छुटकारा पाने के लिए नशे की ओर बढ़ते हैं। कोई तम्बाकू के रूप में तो कोई अल्कोहल के रूप में नशा लेना शुरू करता है। हालाँकि
सर, आपने बिल्कुल सही कहा, नशा लोगों में आजकल लत बन गई है। पर हमने देखा है कि सर जो नशा है, लोग पहले शुरुआत में अगर शराब की बात करें, एक पैक दो पैक से कभी कभार शुरुआत करता है, वो धीरे धीरे फिर हैबिचुअल हो जाता है और इतना हैबिचुअल हो जाता है अगर उसे रोज़ ना मिले तो वो बड़ा तड़पता है अंदर से, पता नहीं एक बेचैनी सी होती है, उसे चाहिए ही चाहिए। तो वो सर ये लत ये एक टेम्परेरी प्रॉब्लम है कि ये लॉन्ग टर्म रहने वाली समस्या है?
जी मित्रों, नशा लेने की जो आदत है, लंबे समय तक आदत रहने पे क्या होता है कि इसका शरीर पे, हमारे मस्तिष्क पे विपरीत असर पड़ता है, जिसके कारण जब हम नहीं लेते हैं तो हमें विभिन्न तरह की परेशानियाँ होती हैं। और लेते हुए अगर किसी व्यक्ति को ऐसा आभास होता है कि जिस मात्रा में पहले लेते थे उस मात्रा से उतना जो असर है आजकल नहीं हो रहा है, उस असर के लिए मात्रा बढ़ानी पड़ रही है। तो आप समझ लीजिए ये एक अलार्मिंग सिग्नल है कि आप नशे की बीमारी की तरफ बढ़ रहे हैं। अगर किसी व्यक्ति को ऐसी समस्या है तो मानसिक स्वास्थ्य संस्थान चिकित्सालय आगरा में सरकार की तरफ से उपलब्ध कराए जा रहे हैं मुफ्त उपचार को प्राप्त करें। नशा छोड़ा जा सकता है, यह एक मानसिक रोग है और इसका विधिवत उपचार उपलब्ध है, जिसके लिए आपको साइकेट्रिस्ट की, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट की, साइकेट्रिस्ट सोशल वर्कर की एक विधिवत ट्रेंड टीम की आवश्यकता होती है। इसकी एक सिस्टमिक अप्रोच होती है। इसमें ये जो टीम होती है उसमें एक्सपर्ट, पेशेंट और उसके घर वाले तीनों एक टीम के रूप में काम करते हैं। एक्सपर्ट अपनी बेस्ट एक्सपर्टाइज पेशेंट को डिलीवर करते हैं, घर वालों की तरफ से जो सपोर्ट रहता है और पेशेंट की तरफ से कमिटमेंट रहता है, वो एक मोटिवेशन रहता है कि मुझे नशा छोड़ना है। तीनों अगर टीम के रूप में काम करते हैं हम नशे के बाहर आ सकते हैं।
नहीं, आपने सर बिल्कुल बिल्कुल सही कहा, पर अक्सर जो हम देख रहे हैं समाज में जो अल्कोहल का प्रयोग कर रहे हैं या फिर नशे के जो लत जिनको लगी हुई है, वो कहते हैं कि हमें नींद नहीं आती, नींद को मुश्किल करने के लिए या कोई गम भुलाने के लिए या फिर कोई ऐसा कोई ऑफिस का प्रेशर है उसको कम करने के लिए रात को सोने से पहले, खाने से पहले वो इस चीज़ का प्रयोग बहुत कॉमन हो गया है। मतलब आप देखेंगे अब पार्टीज़ वगैरह में भी अब देखा है कि बहुत ज़्यादा प्रचलन हो गया है शराब का, कि अगर पार्टी में भी नहीं है तो लोग सोचते हैं पता नहीं ये क्या है। और उन लोगों ने एक चीज़ अब सबसे महत्वपूर्ण है, जो लोग अल्कोहल या इस चीज़ का प्रयोग करते हैं उन्होंने अपनी एक अलग दुनिया बना रखी है। अगर किसी फैमिली फंक्शन में भी गए हैं तो वो ऐसे लोग अलग ग्रुप में डिवाइड होंगे और जबकि उससे कहीं ज़्यादा लोग एक अब पूरी फैमिली के साथ एंजॉय कर रहे होंगे, पर उन्हें ये समझ में नहीं आ रहा है कि अपनी ज़िंदगी तबाह कर रहे हैं। सर,
इसी तरीके से जब कभी मानसिक तनाव होता है, मानसिक रोग होता है, वो साधारण सा डिप्रेशन भी हो सकता है, चिंता रोग भी हो सकता है और गंभीर मानसिक रोग भी हो सकता है। सब मानसिक रोगों में ये जो एक कॉमन लक्षण है उसमें एक लक्षण है नींद ना आना। अगर किसी को नींद नहीं आ रही है तो इसको गंभीरता से लें, किसी मनोचिकित्सक से परामर्श लें।
सर, आज भी समाज में जो है जो मानसिक रोग है उनको ये समझ आता है कि हम पागलपन का इलाज हम करा रहे हैं, या फिर जो शराब जो या इस तरह के जो नशे की चीज़ें सेवन करते हैं वो इस चीज़ को बीमारी भी नहीं समझते, जबकि साइंस और मेडिकल साइंस इतना सर आगे पहुंच चुकी है, इतनी हर चीज़ का संभव इलाज है, कुछ ही दिनों में आदमी स्वस्थ होकर अपनी जो पुरानी ज़िंदगी पर लौट जाता है। इसके लिए सर क्या कहेंगे आप जो?
आ, जी बिल्कुल, आ, सब ये नशे की बीमारी को मानसिक रोग के विषय के रूप में स्वीकृति नहीं मिली है समाज में। लोग इसको बीमारी समझते ही नहीं हैं। लोग समझते हैं, लोगों को लगता है कि वह व्यक्ति जानबूझ के नशा कर रहा है और नशा छोड़ना नहीं चाहता, जबकि अगर वो व्यक्ति स्वयं भी नशा छोड़ना चाहे तो कुछ समय के बाद इतने सारे शारीरिक कष्ट उसको होने लगते हैं कि मजबूरी में वो नशा उसको लेना पड़ता है उन कष्टों को कम करने के लिए। व्यक्ति नशा नहीं छोड़ रहा है तो वो एक बदमाशी कर रहा है, धूर्तता कर रहा है, ऐसा नहीं है। हमें उसके साथ में बड़ी सहानुभूति के साथ में पेश आना होगा और उसकी मदद करनी होगी।
डॉक्टर दिनेश राठौर ने बिल्कुल सही कहा, हर बीमारी का आज की डेट में इलाज है और चिकित्सक द्वारा, क्योंकि हर ब्रांच में आज की डेट में इतने एक्सपर्ट्स आ गए हैं कि आपको जिस चीज़ के लिए चाहिए उसके लिए एक्सपर्ट आपके पास मौजूद हैं और आपको अच्छा इलाज मिलेगा। और ये इलाज बिल्कुल बहुत आसानी से उपलब्ध है मानसिक यहाँ पर स्वास्थ्य केंद्र में जो है आप आ सकते हैं। सरकार द्वारा निःशुल्क दवाइयाँ, ओपीडी, परामर्श, हर सुविधा यहाँ पर उपलब्ध है। लोग आएँ, अपना इलाज कराएँ, डॉक्टर चिकित्सक को सारी समस्याएँ समझाएँ ताकि वो अपने और अपने परिवार को बचा सकें और अच्छा जीवन के साथ साथ खुशियाँ अपने अपने और अपने लोगों को दे पाएँ। कैमरामैन राजीव के साथ लक्ष्मी राज सिंह, Sea News Agra.